सब्सक्राइब कीज़े ओमर्जी एक्स्प्लोरर को बेल आइकन को दबाईए लेटिस न्यूस सबसे पहले पाने के लिए और ये है बिल्कुल फ्री बिग बॉस 13 के विनर बनेंगे आसिम रियास ऐसा क्यों कहना हूँ मैं क्या है इसके रिजन्स और आखिर क्यों बाकी सभी फैंस भी आशिम रियास को सबसे जादा सपोर्ट करने लगे हैं और क्या है इनके सबसे बड़े रिजन्स आईए जानते हैं वीडियो में लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिखाए अड़ेट करके बटों को टेश करके हम मारा सब्सक्राइब किशे और बात में आने वाई नोटिफिक्शन बेल को ओन करना मत भूलना तो आसिम रियास बिग बॉस के ऐसे कंटेस्टेंट हैं जिनको बिग बॉस में आने से प लाक लोग आसिम रियास को सपोर्ट करते हैं जो कि ट्विटर पर एक्टिव रहते हैं तो ऐसे मैं आप समझ सकते हैं कि कोई ऐसा बंदा जिसने बिग बॉस में रहते हुए एक ऐसा रिकॉर्ड बना दिया जो कि पीछे आए हुए किसी कंटेस्टेंट ने नहीं बनाया और आगे आने वाले कोई कंटेस्टेंट शायद ही से तोड़ पाए और जहां बात करता हूं सिधार्ट शुक्ला की तो उनकी भी अगर बात करें तो उनके भी केवल एक बार ही वन मिलियन हैस्ट्रैक्स पूरे हुए हैं तो सबसे बड़ी चीज यह है कि आसिम रियास के पास उनका एक बहुत ही बड़ा फैन बेस है और यही रीजन है कि शायद वो बिग बॉस क्या शोज जीस तकते हैं अगर मैं सेकंड रीजन की बात करता हूं तो आपने बहुत बार देखा होगा बिग बॉस में एक एक्सामपल के लिए लेते हैं कि माल लेते हैं सेफाली है जो कि इविक्ट हो ही जाएंगे तो यहां पर क्या होता है कि बिग बॉस शेफाली को तो इविक्ट कर देते हैं लेकिन विशाल को अगर सबसे ज़्यादा वोट मिले होते हैं तो वो यह बोलता है कि पारस को सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं और इसके बाद विशाल है तो ऐसे में क्या होदा है कि जो विशाल के फैंस होते हैं वो सोचते हैं यार विशाल को कम वोट मिले हैं वो लोग वोटिंग स्टूडू कर देते हैं और जो पारस के फैंस होते हैं वो यह सोचते हैं कि यार पारस अभी विशाल से उपर है तो इसे और उपर करने की कोशिश करते हैं और ऐसे में वोटिंग स्टोनों की ही बढ़ जाती है तो बिग बॉस भी इन सभी हतकंडों को आजमाते हैं और इसी के दम पर बहुत सारे लोग पॉपलर हो जाते हैं तो यहां पर अगर हम बात करते हैं सिधार्थ और आसिम की तो हो सकता है कि आसिम को सिधार्थ से बोट मिले हो और बिग बॉस ने यह जरूर गलत बोला हो या फिर जूट बोला हो कि सिधार्थ नमबर बन पर हैं और आपसे नमबर टू पर हैं तो यह चीज़ आपको बहुत ज़हां से समझनी होगी कि हो सकता है कि आसिम रियास सिधार्थ शुक्ला से आगे हो और इतना आगे हों कि सिधात शुकला उन्हें ओवर टेक कर ही ना पाएं तो गाइस यहीं है अभी यह कुछ रिजन्स जिनकी वज़े से शायद 101 परसंट आसिम रियार सी बिग बॉस 13 के विनर बनने वाले हैं फिलहाल आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे चेक कमेंट करके बताना व पन्दे मात्रम